कैसी चल रही है आप लोगों की स्टडी? कब होगा आपका एग्जाम? हर बंदे के दिमाग में यही क्वेश्चन। क्या SSC mains का एग्जाम या तो मार्च में या अप्रैल में होने वाला है? गुड मॉर्निंग, राम राम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज मैं बात करने आया हूं उन स्टूडेंट्स से जो SSC mains देने वाले हैं। क्या SSC mains का एग्जाम या तो मार्च में या अप्रैल में होने वाला है? कैसी चल रही है आप लोगों की स्टडी? कब होगा आपका एग्जाम? हर बंदे के दिमाग में यही क्वेश्चन। दोस्तों एग्जाम हो जाएगा, डेट भी जल्दी आ जाएगी, प्री का रिजल्ट भी कभी भी आ सकता है, पर सबसे जल्दी या सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत है वो है आपकी तैयारी की। तैयारी में सबसे इम्पोर्टेंट जो पार्ट है वो ये है कि सबसे पहले आपका मैथ्स, रीजनिंग, जी चारों सब्जेक्ट जो है वो सॉलिड होने चाहिए। के साथ साथ टाइपिंग जो है दोस्तों वो विथ इन फिफ्टीन ट्वेंटी या वन मंथ में नहीं होगी, इसलिए अभी से थोड़ा थोड़ा टाइपिंग, क्योंकि आपका सेम डे जो है सारी चीज़ें प्रोसेस। SSC ने ऐसा किया है कि उसी दिन टीयर टू, उसी दिन टाइप टेस्ट, उसी दिन आपका कंप्यूटर का टेस्ट, और मैं तो सोचता हूँ उसी दिन सगाई, शादी, सारे काम उसी दिन कर देने चाहिए। बट SSC ने ऐसा नहीं किया। कुछ प्रोग्राम आपके डिले भी छोड़े हैं कि सगाई है, शादी है, ये बाद में कर लेना, कोई बात नहीं। बट हाँ, जो SSC का शेड्यूल है टीयर टू की, हम उसकी बात करते हैं। सिंपली सबसे पहला सबसे इम्पोर्टेंट काम है आप अपनी टाइपिंग जो है उसको थोड़ा सा सही कर लें। रूटीनली कम से कम आधे घंटे, बीस मिनट, पच्चीस मिनट रूटीनली जो है एक दो बार दिन में प्रैक्टिस करें। जब भी आप पढ़ के थक जाएं, दिमाग काम नहीं कर रहा हो, कोई काम करने का मन नहीं कर रहा हो, टाइपिंग। कंप्यूटर को भी ऐसे नहीं छोड़ना है कहीं कि आप मैथ्स और इंग्लिश रीजनिंग बहुत अच्छा स्कोर करके निकल जाओ, उधर कंप्यूटर में वाट लग जाए, ऐसा काम नहीं करना, चीज़ों का ध्यान रखना, ठीक है। हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि भैया मॉक टेस्ट कितने दें। मॉक टेस्ट चाहिए आप डेली पाँच दो, पर हर मॉक टेस्ट का एनालिसिस जरूर करें। हर मॉक टेस्ट में जो आपने क्वेश्चंस किए हैं वो राइट क्वेश्चंस किए हैं, रॉन्ग क्वेश्चंस, रॉन्ग क्वेश्चंस को तो आप सीखते ही हैं, राइट क्वेश्चंस में भी सीखें आप वहां से टाइम की बचत कैसे। कोई क्वेश्चन ऐसा था जो आपको आ रहा था, टाइम ज़्यादा ले रहा था, एक बार उसको बैठ के दो बार उस टाइप का क्वेश्चन। कोई ऐसा क्वेश्चन है जो आपको आता भी है पर एग्जाम में हमेशा आपको परेशान करता है, तो सेम उस टाइप के चार पांच क्वेश्चन अपनी सीट में से उठाओ और उनको कर लो। सबसे इंपॉर्टेंट होगा दोस्तों पेपर वन जो है, पेपर वन का जो पार्ट वन है मैथ्स और रीजनिंग, वो अटेम्प्ट करना।
कहीं ऐसा हो कि कैलकुलेटिव आए, रीजनिंग और मैथ्स फिर आपसे अटेम्प्ट ही नहीं हो और वो टाइम आउट, फिर अगला पेपर स्टार्ट हो जाए। प्लीज़ इसलिए आपको रिक्वेस्ट है, आप अपने टाइम मैनेजमेंट पर, अपनी स्पीड पर स्पेशली क्वेश्चंस ज़्यादा हैं तो टाइम हमें अकॉर्डिंग यदि कैलकुलेट अपनी स्पीड पे ध्यान दें, अपने टाइम मैनेजमेंट पे ध्यान दें, उन क्वेश्चंस पे ध्यान दें जहां फंस रहे हैं, उन क्वेश्चंस पे ध्यान दें जहां आपकी कैलकुलेशन बढ़ रही है। रीजनिंग में कौन से कॉन्सेप्ट्स आपको परेशान कर रहे हैं वहां ध्यान दें। पूरे में से पूरे नंबर आने चाहिए हंड्रेड परसेंट रीजनिंग, कहीं नंबर। इंग्लिश की अच्छे से प्रैक्टिस करें, रूटीनली एक डेढ़ घंटे न्यूज़पेपर की रीडिंग करें ताकि आप जो पढ़ने की आदत ठीक हो। जीके को ठीक करें, स्टेटिक्स जीके पे ज़्यादा ध्यान दें। स्टूडेंट स्टेटिक्स जीके के ऊपर ध्यान नहीं दे रहे हैं तो स्टेटिक्स जीके पे ध्यान दें। यदि आपके पास बुकलेट्स नहीं हैं तो लूसेंट आपके पास ब्लू कलर वाली पड़ी होगी, दो तीन बार रीडिंग लगा के जाए। उसके अलावा topic wise booklets statics GK की, इंग्लिश की, रीजनिंग प्रैक्टिस के लिए अपने दस का जो बुक स्टोर है उस पर भी अवेलेबल है, जो मेंस में पढ़ाई जा रही है उन पे भी यदि आपके पास सर्टिफाइड मटेरियल नहीं है तो। यदि आप ओनली यहाँ जो ऑफलाइन स्टूडेंट्स को वेरीफाइड मटेरियल जो पढ़ाया जा रहा है, मटेरियल को भी आप अच्छे से करके जाएंगे तो कंफर्म सिलेक्शन होगा। इधर उधर की बातों पे ध्यान दें, एस मेंस का एग्जाम कब होगा इन बातों पे दें, अपने आप को तैयार करें, डेली बेहतरीन बनाएं, कल से आज और बेहतरीन बनाएं, परसों फिर आज से कल बेहतरीन। रोज अपने आप में इंप्रूवमेंट लाएं कि एग्जाम की डेट कब भी हो, मेरी तो आज ही है, मुझे तो आज ही पूरा तैयार करना है। डेली सात दिन का अगले सात दिन में ऐसा करना है। आप तो ये मानो आफ्टर सेवन डेज एग्जाम है, कैसे तैयारी करनी है, फिर सेवन डेज एग्जाम है, ठोक के जितना आप कर सकते। मौका है दोस्तों, इतनी पोस्ट दोबारा नहीं आएंगी। तो प्री अच्छे स्कोर के साथ क्वालिफाई हो रहा है, बहुत अच्छी बात है। कॉन्फिडेंस, ये नयापन, अगले साल सब लोग समझ जाएंगे कि मेंस कैसा होने वाला है। तो इस नएपन में जो मज़ा है सिलेक्ट करने का, जिस पोस्ट को आप डिजायर कर रहे हैं उस तक पहुंचने का आसान टाइम है। पढ़िएगा, बहुत पढ़ाई, मेहनत कीजिएगा, याद कीजिएगा उस दिन जिस दिन किसी का रिजल्ट आया था तो उसकी घर की खुशियाँ कैसी थी, या आप भी फील करें।
कब वो दिन आएगा, कब वो रिजल्ट आएगा, हमारे घर वाले भी ऐसे कॉलर करके हमारे बच्चे इनकम टैक्स हंड्रेड परसेंट जो कि income tax inspector, excise inspector, external affairs, जितनी भी जॉब फोकस कीजिए। Thank you.